नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे Electrician Theory के 1500 MCQs सीरीज का ऑनलाइन टेस्ट नंबर 41 के बारे में। 40 पहले अपलोड हो चुके हैं, जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से देख लेना अगर अभी तक नहीं देखे हो तो, क्योंकि सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपन ने 1130 तक के क्वेश्चन देख लिए थे। आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे आगे के क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चन नंबर 1131 है, विभक्त फेज मोटर में चालक कुंडली में खाली स्थान होता है, क्या होता है? उच्च एल और निम्न आर, बी दे रखा है उच्च आर और उच्च एल, सी दे रखा है निम्न आर और निम्न एल, डी दे रखा है उच्च आर और निम्न एल। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से? विभक्त फेज मोटर में इसमें से चालक कुंडली में क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी इसका आंसर बताना है, फटाफट से बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चालक कुंडली में होता है उच्च इंडक्टेंस होता है और निम्न प्रतिरोध होता है। क्या होता है? उच्च इंडक्टेंस होता है और निम्न प्रतिरोध होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा फ्रीक्वेंसी जितनी खालिस्तान होगी बिजली का झटका उतना ही खालिस्तान खतरनाक होगा। ऑप्शन ए दे रखा है अधिक, बी दे रखा है कम अधिक, सी दे रखा है कम कम, डी दे रखा है अधिक अधिक। तो दोनों खालिस्तान को भरना है, इसमें से कौन सा करेक्ट आंसर होगा? फटाफट से बताओ इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों फ्रीक्वेंसी जितनी कम होगी, यहाँ क्या जाएगा, फ्रीक्वेंसी जितनी कम होगी बिजली का झटका उतना ही क्या होगा, अधिक होगा, अधिक खतरनाक होगा। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फ्रीक्वेंसी जितनी कम होगी बिजली का झटका उतना ही अधिक खतरनाक होगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है फैराडे के विद्युत अपघटन के दूसरे नियम के अनुसार विद्युत के समान मात्रा द्वारा मुक्त किए गए विभिन्न पदार्थों के आयनों का द्रव्यमान उनके खाली स्थान के समानुपाती होता है। ऑप्शन ए दे रखा फैराडे स्थिरांक, बी दे रखा इलेक्ट्रोड के आकार, बी दे रखा है बैक ईएमएफ, या सी दे रखा है बैक ईएमएफ, डी दे रखा है रासायनिक तुल्यभार। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा, फटाफट से बताओ इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा रासायनिक तुल्यभार, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एक द्विदिशिक उपकरण है? इनमें से द्विदिशिक उपकरण कौन सा है? ट्राइक, डायोड, एससीआर या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इनमें से द्विदिशिक उपकरण है ट्राइक, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है डीसी मोटर का सापट बल आघूर्ण उसके आर्मेचर बलाघूर्ण से खालिस्तान हानि के कारण कम होता है। तांबा, घूर्णन, यांत्रिक या लोहा। तो इनमें से करेक्ट आंसर को बताना है, फटाफट से बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा।
तो दोस्तों डीसी मोटर का सापट बल आघूर्ण उसके आर्मेचर बल आघूर्ण से होता है, घूर्णन हानि के कारण कम होता है। किसके कारण होता है? घूर्णन हानि के कारण कम होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा सामान्य उत्तेजन वाली सिंक्रोनस मोटर का पावर फैक्टर होता है, क्या होता है? पश्चगामी, अग्रगामी, शून्य या इकाई। तो सामान्य उत्तेजन वाली सिंक्रोनस मोटर होती है, तुल्यकालिक मोटर होती है, उसका पावर फैक्टर क्या होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा लेगिंग होता है, पश्चगामी होता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा जब विद्युत धारा धात्विक कंडक्टर से होकर गुजरती है तो तापमान किस कारण से बढ़ जाता है? ऑप्शन ए दे रखा मूल परमाणुओं से चालन इलेक्ट्रॉनों के निर्गम, बी दे रखा धातु परमाणुओं के बीच आपसी टकराव, सी दे रखा संचालन इलेक्ट्रॉनों के बीच आपसी टकराव, डी दे रखा चालन इलेक्ट्रॉनों और परमाणुओं के बीच टकराव। तो इनमें से जब विद्युत धारा धात्विक कंडक्टर से होकर गुजरती है तो तापमान क्यों बढ़ जाता है, इसका मुख्य कारण क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चालन इलेक्ट्रॉनों और परमाणुओं के बीच टकराव के कारण तापमान बढ़ जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्नलिखित में से कौन सा भार एक शंट मोटर द्वारा बेहतर संचालित होगा? पंखा, अपकेंद्री पंप, विद्युत रेल इंजन या प्रत्यागामी पंप। तो इनमें से कौन सा लोड एक शंट मोटर द्वारा बेहतर संचालित होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रत्यागामी पंप। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है बैटरी को आवेशित करते समय विद्युत अपघट्य तापमान खाली स्थान से अधिक नहीं होना चाहिए। जीरो डिग्री सेल्सियस से सामान्य तापमान 40 डिग्री सेल्सियस या 120 डिग्री सेल्सियस। तो बैटरी को चार्जिंग करते समय विद्युत अपघट्य का तापमान किससे अधिक नहीं होना चाहिए? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 40 डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं होना चाहिए। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है यदि पोल विस्तृत कुंडली अंतराल पोल अंतराल के बराबर हो तो इस वाइंडिंग को क्या कहा जाता है? अर्ध अंतरालित, समग्र अंतरालित, पूर्ण अंतरालित या आंशिक अंतरालित। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों उसे कहा जाता है पूर्ण अंतरालित। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है क्या कारण है कि तीन पिन सॉकेट में अर्थ पिन मोटा रखा जाता है? अर्थ पिन होता है उसको मोटा क्यों रखा जाता है? प्रतिरोध को घटाने के लिए, प्रतिरोध को बढ़ाने के लिए, मजबूती के लिए या पहचान के लिए। तो इनमें से मुख्य कारण क्या है कि तीन पिन सॉकेट में अर्थ पिन को मोटा रखने का? इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रतिरोध को घटाने के लिए। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्न में से कौन सी प्रणाली सबसे सुरक्षित है? इनमें से कौन सी प्रणाली है जो सबसे सुरक्षित प्रणाली है? क्लेट प्रणाली, लेड सीट प्रणाली, सीटीएस प्रणाली या कंसील्ड प्रणाली। तो इनमें से सबसे सुरक्षित प्रणाली कौन सी है?
राइट आंसर हो जाएगा कंसील्ड वायरिंग। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्न में से कौन सा उपाय एकल कलीय मोटर को स्टार्ट करने का सबसे सस्ता उपाय है? इनमें से एक फेज मोटर को स्टार्ट करने का सबसे सस्ता उपाय कौन सा है? कैपेसिटर स्टार्टिंग, प्रेरकता स्टार्टिंग, प्राइम मूवर स्टार्टिंग या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर पड़ता है ये क्या होगा इसका? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कैपेसिटर स्टार्टिंग। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, जीनर डायोड में ब्रेकडाउन उत्पन्न करने वाला सिद्धांत निम्न में से क्या कहलाता है? एवलांच प्रभाव, होल प्रभाव, ब्रेकडाउन प्रभाव या सीबेक प्रभाव। तो जीनर डायोड में ब्रेकडाउन उत्पन्न करने वाला सिद्धांत क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा एवलांच प्रभाव। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्न में से किसे मापने के लिए वाट मीटर का प्रयोग किया जाता है? धारा को, ऊर्जा को, वोल्टेज को या प्रतिरोध को। तो वाट मीटर का प्रयोग किसे मापने के लिए किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊर्जा को मापने के लिए। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, बायोगैस ऊर्जा संयंत्र में कौन से पदार्थ कैसे उत्पन्न करते हैं? पशुओं का गोबर, मानव मलमूत्र, पालतू पक्षियों का मलमूत्र या उपरोक्त सभी। तो बायोगैस ऊर्जा संयंत्र में कौन से पदार्थ उत्प-, गैस उत्पन्न करते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, सीआरओ खालिस्तान प्रदर्शित कर सकता है। एसी सिग्नल है, डीसी सिग्नल है, ये वो भी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो सीआरओ होता है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप, वह क्या प्रदर्शित कर सकता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा एसी व डीसी दोनों ही। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक सेल्फ एक्साइटेड जनरेटर में वोल्टेज उत्पन्न नहीं हो रहा है, इसका, इसके लिए उपयुक्त उपाय कौन सा है? स्पीड को बढ़ाना, फील्ड परिपथ में प्रतिरोध बढ़ाना, फील्ड परिपथ के कनेक्शन रिवर्स करना या फील्ड परिपथ में प्रतिरोध कम करना। तो एक सेल्फ एक्साइटेड जनरेटर में वोल्टेज उत्पन्न नहीं हो रहा है तो इसके लिए कौन सा उपाय करेंगे? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा फील्ड परिपथ के कनेक्शन रिवर्स करेंगे। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्न में से कौन अभ्रक का परावैद्युत सामर्थ्य दर्शाता है? इनमें से अभ्रक का परावैद्युत सामर्थ्य कौन दर्शाता है? तीन से दस किलो वोल्ट प्रति एम एम, बी दे रखा है बीस से साठ किलो वोल्ट प्रति एम एम, सी दे रखा है सत्तर से अस्सी किलो वोल्ट प्रति एम एम, डी दे रखा है इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों अभ्रक का परावैद्युत सामर्थ्य होता है बीस से साठ किलो वोल्ट प्रति एम एम। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। Thank you.